हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और नैनी आप देख रहे होंगे पढ़ाई कर रही है। शाम के टाइम से मैंने ये वाला वीडियो जो है ना इसको स्टार्ट किया था और आप लोगों के पास में मैंने पोस्ट नहीं किया, पिछला एक दिन चला हो गया और एक दिन पहले का ये वीडियो है। आप लोगों ने देखा होगा सुबह जो वीडियो आया वो भी छः तारीख का था और ये वाला जो है ये भी सात तारीख का है। मतलब अब आपके पास ये वाला जो वीडियो है ये लास्ट डे का आ रहा है। तो शाम का व्यू मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में बहुत ही ज़रूरी जो बात है वो शेयर करने वाली हूँ, जिसका मुझे भी नहीं पता था। और अभी के लिए यहाँ पर सामने वाली छत पर एक साथ तीन मोर आए थे और ये मोर जब मेरे घर पे आते हैं ना तो ये गमलों को गिरा देते हैं। मतलब जो दीवार पर रखे हैं ना मैंने ऑफिसर्स फ्लावर्स के जो मैंने बोतल वगैरह से प्लांट लगा रखे ना वो गिरा देते हैं। तो मैं इन्हीं के लिए बैठी थी यहाँ पे कि ये कहीं इधर आ जाएँ और इनको गिरा दें। और अभी हो चुका है शाम का टाइम, मुझे खाना बनाना है। साथ साथ इस टाइम तक मुझे नहीं पता था, कुछ भी मुझे नहीं पता था, जो कि आज के वीडियो में बाय टाइटल आप समझ गए होंगे इन सब के बारे में। मैं बहुत ज़्यादा मतलब ये हो ना कि टेंशन फ्री होते हैं और हमें आने वाले टाइम के बारे में नहीं पता होता, बहुत ज़्यादा खुश भी होते हैं। तो ऐसा ही कुछ माहौल था। तो अभी मेरे घर पे आए थे गेस्ट, मैं बना रही हूँ चाय। और अभी इस क्लिप के बाद में जो क्लिप आएंगी वो आप लोग देखोगे तो हैरान रह जाओगे। मुझे भी शौक ही लगा था, मैं भी बहुत ज़्यादा हैरान रह गई थी जब मुझे पता चला। मेरे पास हुआ क्या था कि शर्मा जी का फ़ोन आया था नेक्स्ट डे, तो वो जब क्लिप प्ले होगी ना तभी मैं बताती हूँ आपको पूरी स्टोरी क्या है। लेकिन पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो गेस्ट आए थे ये कौन थे। तो यहाँ पर मेरे ससुराल से किसी के यहाँ पे लड़का हुआ था, वो लोग यहाँ तीन चार दिन तक रुके थे। तीन चार दिन तक उनका खाना मैंने शाम का बनाया था, लेकिन कभी व्लॉग में नहीं लिया क्योंकि व्लॉग सारे ऐसे ही आ रहे हैं, कोई मतलब कब कभी का कभी व्लॉग ऐसे ही आ रहे हैं, थोड़ा सा शेड्यूल नहीं है, थोड़ा सा मैनेजमेंट नहीं है, ऐसे ही पहुँच रहे हैं सारे वीडियो। तो मैंने उनके बारे में कोई जिक्र नहीं किया आप लोगों के साथ में। अभी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता रही हूँ क्योंकि ये चाय बना रही हूँ, बगैर टाइम की चाय बना रही हूँ, रात को खाने के टाइम की। तो ये देखिए आ गए हैं नेक्स्ट डे पर। सुबह पहले मेरे पास नौ सवा नौ बजे शर्मा जी का फ़ोन आया कि जल्दी से और बाहर आओ, नीरू लेने आएगा। तो फिर मैंने कहा कहाँ जाना है, तो बोले नहीं आप बाहर आओ, मैं नीरू आ रहा है आपको लेने के लिए और पहुँचो नीरू के साथ में जल्दी। तो मुझे लगा पता नहीं कहाँ बुलाएंगे, फिर मुझे बुलाया यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैं झाड़ू लगा रही हूँ। ये जो घर है ना, इस घर में शर्मा जी ने मेरे को बोला कि हम शिफ्ट होएंगे। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है इस घर में क्यों शिफ्ट होएंगे, ये घर क्यों देखा है, अपने खुद के घर में आ चुके हैं और अब इनको इस घर में शिफ्ट होना है। तो यहाँ पर इस घर में क्लीनिंग शुरू हो चुकी है। और ये जो है ना, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए ये इसका वॉशरूम है। तो अब मतलब ये एक वो होता है ना कि पूरा पैक घर है, इस तरीके का घर है, जैसे हम जो होता है ना कि पूरा पैक बाहर से कोई कोई भी चीज़ का कोई इशू नहीं, कोई टेंशन नहीं। बहुत ही प्यारी सी इसकी किचन भी है, ये इसमें हॉल एरिया रहेगा और ये इसकी किचन रहेगी जो सामने आपको दिख रही है। तो ये इसकी किचन है, काफ़ी खूबसूरत सी किचन है। मैं घर में मतलब ये नहीं कह रही कि घर में कोई ख़राबी है, घर बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे ये बात हजम नहीं हुई कि इस घर में शिफ्ट होना है और अब बहुत जल्द होने का बोल रहे हैं। अब मुझे ये भी नहीं पता कि कब तक होंगे, बहुत जल्द कब तक कब तक इन्होंने डेट नहीं बताई, बस ये कहा है कि इस घर में हम शिफ्ट होंगे, इसमें क्लीनिंग कर लो। तो यहाँ पर मैं बस सफाई करने लग गई थी, तो आप लोग भी हैरान हो गए होंगे मेरी तरह ये सोच करके कि इस घर में शिफ्ट क्यों होना है। तो यहाँ पर इस घर में अब इन्होंने मेरे को बोला है कि पेंट होगा और पेंट होते ही हम शिफ्ट शिफ्ट हो जाएंगे और पेंट दिवाली से पहले ही होगा, तो शायद तक दिवाली तक हम लोग इस घर में शिफ्ट हो जाएं। और कैसा लगा आप लोगों को ये घर, कैसा लगा आप लोगों को ये डिसीजन शर्मा जी का, सारी चीज़ें मेरे को बताना। और इस जो घर है ना, इसमें दो रूम है, एक हॉल है, एक किचन है और बाहर जो है ना वो बहुत ही बड़ा एरिया इसमें खाली भी है। तो इस तरीके का ये घर है। आप लोगों ने शायद मतलब वो होता है ना कि अचंभा किया होगा इस चीज़ का कि यार ये क्या कर रहे हैं, मतलब समझ में नहीं आता ना ऐसे कि अचानक से ये क्या डिसीजन ले लिया कि इस घर में शिफ्ट होना है, खुद का घर भी है और अभी तक तो हमने इसमें इन्वेस्ट ही किया है, इस घर में पैसे लगाए ही हैं। तो देखते हैं अब कितने दिन लगते हैं और कब पहुंचते हैं इस घर में। ये वाला घर वैसे फाइनल इन्होंने किया है और कहाँ तक ये हमारी ये बात पहुंचती है और क्यों शिफ्ट कर रहे हैं, सारी चीज़ें मेरे सामने भी अभी क्लियर नहीं है, क्योंकि ये बातें ऐसे ही घुमा फिरा के बताते हैं जब तक मैं खुद सेटिस्फाइड नहीं हूँ। वैसे मुझे इस चीज़ का तो कंफर्म हो गया कि हाँ ये हंड्रेड परसेंट तैयारी कर चुके हैं इसी घर में जाने की, लेकिन क्यों कर चुके हैं वो सारी चीज़ें मुझे नहीं पता। और आप देख रहे होंगे मैंने नहाया भी नहीं है, मतलब मैं मेरा घर का काम जो है ना वो फिनिश कर ही नहीं कर रही थी, मतलब कर नहीं पाई थी अभी तक। उससे पहले इनका फ़ोन आ गया था कि इस वाले घर में आ, मतलब घर का बारे में नहीं बताया था मेरे को, ये बोला था कि बस नीरू आ रहा है लेने के लिए, तुम इसके साथ आ जाओ। फिर मैंने पूछा भी था मैंने कि मेरा सारा काम पड़ा हुआ है कैसे आ जाऊँ, तो मुझे कोई बात इन्होंने क्लियर नहीं की, बस यही बोला कि जल्दी से आ जाओ, नीरू आ रहा है लेने। और उसके बाद में मैंने कोई व्लॉग भी अच्छे से कंटिन्यू नहीं किया, ऐसे ही चल रहे हैं, आपको पता ही है, मैंने पहले ही बताया आप लोगों को। तो देखते हैं अब इस वीडियो में <laughs> मैं आप लोगों के सामने इतना ही क्लियर कर पाऊँगी। इस घर में बहुत सारे प्लांट भी थे बाहर, ये बहुत सारे पेड़ थे, बहुत बड़े बड़े पेड़ थे जो इन्होंने काटे हैं। मुझे इतना तो पता था कि इस घर के जो पेड़ काटे जा रहे हैं ना वो मेरे लिए सर्दियों में जो ईंधन का काम करेंगे ना वो पेड़ होंगे, लेकिन ये नहीं पता था कि इस घर में मुझे रहना भी है।
अब देखते हैं कैसा कुछ रहता है इनका ये डिसीज़न। इस घर में जाने का कारण है, सारी चीज़ें आप लोग इनसे पूछोगे तो शायद तक ये क्लियर भी कर दें, क्योंकि प्रेशर पड़ता है ना जब जाके इंसान क्लियर करता है। अभी तक तो मुझे खुद को नहीं पता है और इतने पेड़ काट दिए इसके कि पूरी सर्दियाँ मुझे बाहर से एक लकड़ी लाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब मैं सोच रही थी ना पहले आरा मशीन से लेकर आनी है, लेकिन इतना नहीं है कि बस यहीं से काम चल जाएगा। तो चलिए फिर मैं मिलूँगी आप लोगों से एक नए व्लॉग के साथ में। Bye and take care, thanks for watching.